हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको क्लास नाइन्थ का प्रश्नावली 1.3 चैप्टर Bihar board का बताने आया हूँ, सिखाने आया हूँ। आप इस, आपका यह वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट होने वाला है, महत्वपूर्ण होने वाला है कि इसमें आपको भाग देना है। भाग देने के लिए सबसे पहले आपको यह सीखना है कि जैसे दिया हुआ है क्वेश्चन, इसको समझिए। क्वेश्चन नंबर टू में है, आप जानते हैं कि वन बाय सेवन बराबर है zero point one four two eight five seven पर रैकरिंग है, दिया हुआ है। इसके आधार पर आपको बताना है कि वास्तव में लंबा भाग दिए बिना, यानी भाग देना नहीं है, क्या आप यह बता सकते हैं कि दो बटे सात, तीन बटे सात, चार बटे सात, पांच बटे सात, छह बटे सात के दशमलव प्रसार क्या है? यदि हाँ तो कैसे, यह हमारा प्रश्न है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, वन बाय सेवन में भाग देंगे। ऐसे मान दिया हुआ है लेकिन भाग देके आपको देखना है, एक को भाग देना है, बाकी एक के आधार पर इसका आंसर लिखना है, क्या भाग फल आएगा। तो हम क्या करते हैं कि वन बाय सेवन लिख लिए, सेवन से भाग देना है वन में, यानी सात से एक में भाग देना। देखिए बहुत ही आसान है, आप एक में सात से भाग दीजिए, भाग नहीं लगेगा तो देंगे पहले जीरो दशमलव, क्या देंगे यहाँ जीरो दशमलव, जीरो दशमलव देंगे तो यहाँ आएगा एक जीरो। दे, देखिए सात से एक बार में लगा सात, यहाँ क्या बच गया तीन, फिर अपने मन से आया एक जीरो, सात चौके अट्ठाईस, देखिए यहाँ बच गया दो, फिर अपने मन से आया एक जीरो, शेष जो बचेगा उस पर एक जीरो डालते जाएंगे। बीस हो गया तो सात दूनी चौदह, बच गया छह, फिर अपने मन से आया एक जीरो, सात अठे छप्पन, देखते जाइए छप्पन, कट गया, यहाँ आया चार, फिर अपने मन से आया एक जीरो, तो कितना बार लगेगा सात पचे पैंतीस, पांच बार में पैंतीस। देखिए जगह, इसका जगह नहीं है, यहाँ लिखता हूँ, यहाँ बच गया चार, यानी इसको ऐसे समझिए चार जीरो, तो सात पचे पैंतीस खिला दिए, फिर बच गया पांच, फिर अपने मन से आएगा इस पर एक जीरो, तो सत्ते उनचास, उनचास हो गया, बच गया एक। देखिए एक से शुरू था और हमारा शेषफल क्या बचा लास्ट में एक, एक से शुरू था और लास्ट में आया एक। अब स्टॉप करेंगे, भाग देते गए। अब इसके आधार पर आपको उत्तर लिखना है बहुत आसान तरह से। देखिए एक में सात से भाग दिए तो आया है zero point one four two eight five seven, यहाँ लगा दीजिए डॉट डॉट, क्योंकि अब जब एक से शुरू था तो फिर यह स्टार्ट हो जाएगा वन से, फिर आएगा फोर, फिर टू, फाइव, सेवन, ऐसे रिपीट होते जाएगा। तो इसको क्या करना है हमको, अब निकालना है हमको एक बटे सात का मान दिया हुआ है, अब हमको निकालना है दो बटे सात का मान। देखिए दो बटे सात का मान कैसे आप निकालेंगे, दो बटे सात का मतलब दो पर जीरो लगा दीजिए। कहाँ पर है दो पर जीरो? देखिए एक दो तीन, यहाँ पर है दो पर जीरो, एक दो तीन, तीन स्टेप में हुआ। तो आपको इधर तीन स्टेप गिनना है, गिनिए एक दो तीन, यानी दो आया। तो इसका आंसर होगा जीरो दशमलव लगेगा ही, टू से शुरू होगा, two eight five seven, seven के बाद पीछे आ जाइए वन फोर वन फोर, इस पर रैकरिंग लगा देंगे, ये आंसर हुआ। सिर्फ एक को भाग देना है, बाकी का भाग निकल जाएगा। कैसे किए देखिए, पहले हम लिखे, पहले एक बटे सात का भाग दे दिए, इसके बाद है दो बटे सात, दो बटे सात में इसके ऊपर दो है तो उस पर जीरो समझिए, दो पर जीरो हो गया बीस, बीस कहाँ है खोजिए, एक स्टेप दो स्टेप तीन स्टेप, तीन बार में हुआ तो इसको तीन बार गिनेंगे भागफल को, एक दो तीन, तीन बार में आया दो, तो दो से आगे जाएंगे दो आठ पांच सात, फिर आएगा एक चार। देखिए जीरो दशमलव दिए, दो आठ पांच सात आया, इसके पीछे अब आइए एक चार, ये हो गया आंसर। अब आप देखिए यहाँ क्या है आपको तीन बटे सात कैसे बनाएंगे, तीन बटे सात बराबर जीरो दशमलव तीन, मतलब तीन पर जीरो तीस समझिए, तो तीस गिनिए कितना स्टेप में होता है, एक दो, दो स्टेप में हुआ, दो स्टेप हुआ तो इसको दो स्टेप गिनेंगे, यदि चार स्टेप होगा तो चार स्टेप गिनेंगे। हमको है तीन, तीन का मतलब तीस समझिए, तो तीस एक दो स्टेप हुआ, यहां से गिनिए एक दो, यानी चार से स्टार्ट होगा, इसका आंसर शुरू होगा चार से, चार दो आठ पांच सात, सात के बाद पीछे फिर आ जाइए एक, इसके ऊपर रैकरिंग लगा देंगे, यही हो गया आंसर। एक बार भाग देना, बाकी देख देख के लिखना है। देखिए अब है चार बटे सात, चार बटे सात, चार का मतलब चालीस, जीरो लगा के बात करें, चार का मतलब चालीस, चालीस गिनिए कितना स्टेप में हुआ, एक दो तीन चार पांच स्टेप में हुआ। फिर से देखिए एक दो तीन चार पांच बार में हुआ, तो इसको कितना बार गिनेंगे आप, पांच बार गिनेंगे, एक दो तीन चार पांच, पांच से शुरू हुआ, जितना स्टेप होगा उतना स्टेप भागफल को गिनना है, एक दो तीन चार पांच, पांच स्टेप हुआ, यानी इसका आंसर शुरू होगा पांच सात, फिर आइए एक चार दो आठ, इसका आंसर आप क्या लिखेंगे, पांच, चूंकि पांच स्टेप हुआ ना, पांच बार गिने, एक दो तीन चार पांच, तो पांच बार हुआ तो पांच बार हुआ, एक दो तीन चार पांच, पांच से शुरू होगा, इसका उत्तर आएगा आपको आएगा जीरो दशमलव तो सब में लगेगा पांच सात, पीछे आइए एक चार दो आठ, इस पर रैक रिंग, यही हमारा आंसर हुआ। अब हमको क्या निकालना है, पांच पे सात, देखिए इसका आंसर यहाँ हम लोग लिखते हैं पाँच बटे सात बराबर पाँच मतलब पचास, पचास गिनिए कहाँ है, एक दो तीन चार पाँच छः, पचास हुआ छः बार में, एक दो तीन चार पाँच छः स्टेप। चलिए एक दो तीन चार पाँच छः, छः स्टेप क्या हुआ सात, सात से इसका आंसर होगा। जीरो पॉइंट तो लिखना है सब में, यानी इसका मान हुआ सात, सात से आप पीछे आइए, एक चार दो आठ पाँच ये उतारना है, सात के बाद आएगा आपको एक चार दो आठ पाँच, रैकरिंग देंगे, ये आंसर हो गया। ठीक है, अब एक और बचा है आपको छः बटे सात। देखिए छः बटे सात को कैसे लिखेंगे, छः का मतलब साठ खोजिए, खोजिए कहाँ है वो, एक दो तीन चार, साठ हुआ चार स्टेप में, तो चार बार गिनेंगे, एक दो तीन चार, चार बार हुआ आठ, चार बार काउंटिंग करेंगे तो हमको क्या आया, एक दो तीन चार, आठ आया, यानी आठ से आगे जाएंगे और आठ से पीछे आएंगे। आठ से आगे जाइए, जीरो पॉइंट लगाइए, होगा आठ पाँच सात, फिर आएगा एक चार दो, एक चार एक चार दो, यही हमारा आंसर हुआ। इस मेथड से हम इसका भागफल निकाल सकते हैं। तो इस प्रकार से इसका दशमलव प्रसार क्या हो गया, अनवसानी पुनरावृत्ति, सब में रिपीट हुआ है, इसका दशमलव प्रसार हो गया, यह सभी का यह अनवसानी, अनवसानी पुनरावृत्ति है, पुनरावृत्ति है, पुनरावृत्ति है, यानी नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल हुआ। इस तरह से इस चीज को आप बार बार बनाइए, भाग दीजिए तो आप समझ जाएंगे। सिर्फ एक बार भाग को समझा देता हूं आपको। देखिए कैसे कि वन बाय सेवन में इतना है, सेवन से भाग देना है वन में, तो वन में भाग नहीं लगेगा तो हम जीरो पहले देखिए जी वन था तो जीरो पॉइंट लगा, जीरो पॉइंट वाला में यहाँ है एक जीरो, सात से सात एक में आया, यहाँ था तीन बचा, तीन में भाग नहीं लगेगा तो फिर लगेगा एक पर जीरो, तो हो गया तीस, सच्चों के अट्ठाईस, चार बार में हो गया आपको अट्ठाईस, उतरा दो, थोड़ा सा समझ लीजिए रिपीट कर रहा हूँ, उतरा दो, फिर इस पर क्या लगेगा जीरो, तो सात दूनी चौदह, दो बार में यहाँ बच गया छः, छः पर अब क्या लगेगा एक जीरो, तो सात अठे छप्पन, आठ बार छप्पन हुआ चार बचा, इसका जगह नहीं है यहाँ पर है, ठीक है, चार का मतलब हो गया उस पर एक जीरो लगाएंगे अपने मन से, चालीस हुआ तो सात पचे पैंतीस, यहाँ बच गया पाँच, फिर आया अपने मन से एक जीरो, पचास, तो सात सत्ते उनचास, शेष बच गया एक। आप देखिए इसका भागफल जो है शुरू हुआ था एक से, भाग देते देते एक आया, इसलिए इसका फिर अब रिपीट होगा, यानी एक चार दो आठ पाँच सात के बाद होगा फिर वही एक चार दो आठ पाँच सात, एक चार दो आठ पाँच सात, बार बार रिपीट होगा। तो इसका आंसर हो गया देखिए जीरो दशमलव एक चार दो आठ पाँच सात पर रेकरिंग। यह क्या हो गया? यह अनवसानी पुनरावृत्ति है। इसका दशमलव प्रसार हो गया अनवसानी पुनरावृत्ति। इसका प्रसार यदि यदि बात करें तो यह क्या हो गया बोलिए? यह अनवसानी, अनवसानी पुनरावृत्ति, पुनरावृत्ति, यह अनवसानी पुनरावृत्ति है। इस प्रकार से यह, ये इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन हो गया। तो गाइज आप लोग हमारे YouTube channel AJ Pankaj math guru को सब्सक्राइब करेंगे और वीडियोज को अधिक से अधिक देखेंगे, लाइक करेंगे और शेयर करेंगे। नोटिफिकेशन पाने के लिए आप सब, आप सब्सक्राइब के बाद बेल आइकॉन को जरूर दाबें। बेल आइकॉन के बाद उसके ऑल को जरूर आप प्रेस करें और आपको हमारे नए नए वीडियोज फिर आते रहेंगे। इस प्रकार से इसकी सूचना आपको मिल जाएगी। इसलिए AJ, AJ Pankaj math guru YouTube channel को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकॉन को आप जरूर प्रेस करें, जिससे आपको हमारे आने वाले नए वीडियोज का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। साथ ही मैथ के सवाल को अधिक से अधिक प्रैक्टिस करें, बार-बार बनावें, इससे आपको अधिक से अधिक सीखने का मौका मिलेगा। साथ ही साथ इसको अधिक शेयर करें, जिससे दूसरे स्टूडेंट्स भी इसको सीख सकते हैं। Thank you very much.